नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका my kisan dost पर। मैं हूं आपका kisan dost यश जाट। जैसा कि दोस्तों आपने हमारा एक पिछला वीडियो देखा होगा जिसमें नेमित जी पाटीदार से हमने जाना कि कैसे किसान भाई सब्जियों की खेती करें और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, प्रोजेक्ट को समझा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा सर जैविक खेती करते हैं। जैविक खेती में कई सारे चैलेंज आते हैं, खास करके पोषण तत्वों को लेकर कि किस तरीके से फसल में दिया जाए। तो इन्होंने इसका भी एक बहुत अच्छा हल निकाला है कि कैसे ये अपनी फसल में पोषक तत्वों की पूर्ति करते हैं। तो मैंने भी इनसे यही सवाल पूछा था, तो फिर जाके इन्होंने मुझे बताया कि मैं इस तरीके से करता हूँ और ये काफ़ी अच्छा मुझे लगा। तो इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो सर स्वागत है आपका चैनल पर। आप हमारे किसान भाइयों को थोड़ा सा ये बताइए, आप जैविक खेती करते हैं तो जैविक खेती में सबसे पहले आपको बड़ी मुश्किलें क्या आती है, क्योंकि जैविक खेती में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती है शुरुआती तौर पर, तो उसके निदान के लिए क्या करना चाहिए वो भी हमारे किसान भाइयों को बताइए।
जी, जैविक खेती में मुख्यतः जो एक चैलेंज रहता है वो पोषण प्रबंधन का रहता है। जैसे हमको जीवामृत है, जीवामृत को पानी के साथ, बहते पानी के साथ सिंचाई में देना रहता है। तो नॉर्मल जो मेथड रहती है वो ऐसी रहती है कि आप किसी बाल्टी में भर लीजिए उसको, नल के साथ में टप टप करके सिंचाई के साथ में छोड़ सकते हैं, या फिर वेंचुरी के माध्यम से ड्रिप में भी दे सकते हैं। ये दोनों मैनुअल चीज़ें हैं, मतलब आपको वहाँ खड़े रहना पड़ेगा तब आप कर सकते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके लिए कुछ ऐसा समाधान निकाला जाए, क्योंकि पेशे से इलेक्ट्रिकल इंजीनियर होने के कारण मैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में मेरा इंजीनियरिंग रहा है, तो वहाँ से भी थोड़ा इंटरेस्ट मुझे था। तो इसके लिए एक ऑटोमेटिक सोल्यूशन निकाला जाए ताकि जो पानी देने वाला बंदा है, जो हमारे यहाँ पे काम करते हैं, तो उनको इस हेडेक को नहीं सोचना पड़े कि यार मुझे कौन सा बैक्टीरिया डालना है, नहीं डालना है, क्या है। तो हम पहले से सुनिश्चित कर दें कि जैसे ही मोटर पंप ऑन होगा तो हमें जीवामृत अगर देना है तो जो साड़ी के कपड़े से छाना हुआ जीवामृत है या फिर फिल्टर से छाना हुआ जो जीवामृत है वो सीधे सीधे पानी में चला जाए। या कई बार हमको अजेक्टोबैक्टर जैसे गेहूं में देना रहता है, यूरिया यूरिया तो हम डालते नहीं है, तो अजेक्टोबैक्टर जीवाणु वहाँ पे जाना चाहिए, तो उसको कैसे देना है उसके लिए भी अपने को प्रबंध करना रहेगा। और ये सारी चीज़ें तभी संभव हो पाती है तब चीज़ें ऑटोमेटिक हो, क्योंकि अब हर कोई हर समय खड़ा नहीं रह सकता वहाँ पर। तो इसके लिए एक हल निकल के सामने आया कि कुछ ऐसा किया जाए कि मोटर की सहायता से हर चीज़ को ऑटोमेटिक कर दिया जाए कि जैसे ही मोटर ऑन हो और बैक्टीरिया या जीवामृत जो भी है आपका वो पानी के साथ में पाइपलाइन में ही चला जाए, ताकि वो पूरे खेत में बहकर अच्छे से चला जा सके। तो पोषण प्रबंधन में जो चैलेंज था उसको इस तरीके से टैकल किया है।
आप हमारे किसान भाइयों को ये भी बताइए कि यहाँ पर आपने काफ़ी सारे प्लास्टिक ड्रम रखे हुए, इनके अंदर क्या-क्या आपने भर रखा है?
जी, प्लास्टिक ड्रम ऐसे हैं कि सबके अंदर अलग अलग चीज़ें हैं, क्योंकि हम लोग जैसे जानते हैं कि कीट नियंत्रण के लिए अलग चीज़ें रहती है, फिर उसके बाद में फफूंद जो रहती है, फंगिसाइड का जो काम रहता है वो अलग चीज़ें करती है। तो उसके लिए सारी चीज़ें यहाँ पर मौजूद है। जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले तो जो इसकी जीवामृत जो रहता है ये इस ड्रम में है, आप देख सकते हैं इस ड्रम के अंदर जीवामृत घोला हुआ है।
तो जीवामृत जो रहता है वो खेती की जान है, जैविक खेती की। उसके अलावा इसमें इल्लियों के नियंत्रण के लिए बवेरिया बेसियाना करके एक जो बैक्टीरिया आता है वो इसमें ड्रम में घोला हुआ है।
जी।
अभी कल घोला है, ये धीरे धीरे तैयार होगा। इसका कलर चेंज होकर वैसा हो जाएगा, थोड़ा लाइट कलर में चला जाएगा।
जी।
उसके बाद में एक जो दस पर्णी अर्क जो रहता है हमारा, दस तरीके के पत्ते जो हैं वो हमने इसमें तैयार करके रखे हैं।
जी।
ये भी फर्मेंटेशन में है, तो ये पत्तियां जो सड़ रही हैं इनका जो अर्क निकलेगा और अंदर जाएगा।
जी। ये इसका खास उपयोग किसमें किया जाता है विशेष तौर पर?
इसका खास उपयोग कीट नियंत्रण में किया जाता है, मतलब जो बड़ी वाली इल्ली रहती है।
जी।
नॉर्मली हम पांच पत्ती अर्क भी बनाते हैं और नीम नीम अस्त्र भी बनाते हैं।
जी।
तो नीम ऐसा मान सकते हैं कि नीम एक सिंगल टाइप की चीज़ हो गई, तो वो इनिशियल स्टेज की चीज़ हो गई। फिर उसके बाद में पांच पर्णी अर्क रहता है, उसके बाद में दस पर्णी रहता है।
बरोबर। जी।
तो ये एक तरह से देखा जाए तो अपना हाई लेवल का हथियार है जी।
जी बरोबर।
उसके बाद में अगर हमको जैसे गेहूं की पराली वगैरह के लिए waste decomposer चाहिए तो इसमें डिकम्पोजर जो है इस ड्रम में तैयार हो रहा है, तो इसको भी साथ में चला देते हैं। या फिर हमने अभी जो मल्चिंग की थी, जब खरपतवार रहता है तो उसको काट के वहीं डाल देते हैं, उसके ऊपर एक बार waste decomposer का स्प्रे कर देते हैं ताकि वो भी खाद बन जाए वहीं का वहीं।
जी। खाद बन जाए सर पे जी।
और इस ड्रम में जैसे मेटाराइजियम है, इस ड्रम में सूडोमोनास है जो हमारा फंगिसाइड का काम करता है।
जी।
तो इस तरीके के सभी के अलग अलग फंक्शंस हैं और जिसकी जैसी ज़रूरत रहती है वैसा हम उपयोग करते हैं।
जी। जी। चलिए आप आपको काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं कि किस तरीके से ये सारे जो पोषक तत्व है या फिर कीट प्रबंधन की जो है इन्हें आप फसलों तक कैसे पहुंचाते हैं वो यहाँ पर हम देखना चाहेंगे।
तो सबसे पहले अपन ड्रम के पास खड़े हैं तो मैं आपको इनपुट बता देता हूँ कि यहाँ से जो है, जैसे इसके अंदर जो घुला हुआ बैक्टीरिया है वो इस नली के माध्यम से यहाँ से चलता है।
जी।
और फिर जो हमारा सिस्टम है वो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे यहाँ पे जो इनिशियली मैंने सिस्टम लगाया था, ये ऐसे ही हॉबी प्रोजेक्ट के तौर पे किया था, शौक होने के कारण।
जी।
तो इसकी वायरिंग वगैरह आप देख सकते हैं कि कितनी रॉ है।
जी।
तो ये बेसिकली एक बिल्कुल सिंपल सा सिस्टम है ट्रांसफार्मर और मोटर की सहायता से।
जी।
जैसे ही वहाँ से इनपुट आता है, वो इनपुट इसके अंदर आएगा, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर ड्रम के अंदर से जो नली आ रही है, हाँ, वो आप बैक्टीरिया लेके और नली के माध्यम से यहाँ पर पहुँच जाएंगे।
जी। जी। हाँ ड्रम के अंदर से जो सीधा से आपको जो भी बैक्टीरिया वगैरह लेना है। जी।
और फिर आप जैसे ही इसको ऑन करते हैं, हाँ, ये ऑन हो जाएगा।
यहाँ से जी।
अब इसको ऑन करके छोड़ दीजिए, जैसे ही स्टार्टर ऑन होता है उसके साथ ही ये सारा सिस्टम ऑन हो जाएगा।
जी।
और फिर इसका जो आउटपुट आता है वो सीधे सीधे हमारा यहाँ पर ये जो फिल्टर लगा हुआ है इसके पहले इनपुट में चला जाता है।
जी। जी।
तो फिल्टर के पहले लगाने का ये कारण है, कभी कोई कचरा भी हो तो हमारी ड्रिप लाइन जो है उसको चोक ना करें।
जी।
तो यहाँ से आके सीधे सीधे जीवामृत या कोई भी बैक्टीरिया मेन पानी के साथ मिल जाता है और सीधा खेतों में चला जाता है।
तो सीधा खेतों में जाए। जी जी। तो यहाँ पर किसान भाइयों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये सारे ड्रम भरे हुए हैं और इनमें से यदि आपकी खेत में जो पाइपलाइन जा रही है उससे आप इस मोटर की सहायता से जैसे आपकी मेन जो मोटर है वो स्टार्ट होती है उसके साथ ही जिस भी ड्रम से आपको पोषक तत्वों की पूर्ति करना है उसमें नली डालना रहती है और वो सीधा आपके खेतों में फसलों तक पहुंच जाता है। सर, इस प्रोजेक्ट को थोड़ा सा बेहतर तरीके से बताइए ताकि हमारा जो आम किसान है वो भी इसे बना सके।
जी, इसके लिए ज़्यादा बड़ा साइंस आपको आने की आवश्यकता नहीं है। नॉर्मली जो ट्रांसफार्मर रहता है अपना, जो 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर रहता है उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। क्षमता के हिसाब से अगर तीन एम्पियर सिंगल मोटर इस्तेमाल कर रहे हैं तो तीन एम्पियर का ट्रांसफार्मर। अगर जैसे मैंने यहाँ पर, हमारे यहाँ पे दो मोटर्स हैं और दो पाइपलाइन के सिस्टम है, इसलिए मैंने यहाँ पर दो मोटर इंस्टॉल कर रखी है।
ऐसे बढ़ा भी सकते हैं।
इसे बढ़ा भी सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि तीन मोटर आपके साथ पैरेलल चल रही है तो उसके हिसाब से कर सकते हैं, जैसी रिक्वायरमेंट रहे। अगर आपके पास एक ही मोटर है और एक ही पाइपलाइन है तो एक सेट आपके लिए काफ़ी रहेगा। तीन एम्पियर का ट्रांसफार्मर ले लीजिए, एक मोटर ले लीजिए। ये नॉर्मल इलेक्ट्रिक पंप जो रहता है आपका, उसके अंदर लगने वाली मोटर रहती है। और सिंपल सा सिस्टम है, एक रेगुलेटर रहता है इसके साथ में। अगर आपको चाहते हैं कि कम कम पानी जाए या फिर आप एक ड्रम को दो दिन तक चलाना चाहते हैं तो आप उसके हिसाब से यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, आवश्यकता अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं।
आवश्यकता अनुसार इसमें।
तो सिंपल आपको स्टार्टर से कनेक्शन लेना है ट्रांसफार्मर के लिए, जहाँ से स्टार्टर का आउटपुट जो मोटर में जाता है उसी से आप ले लीजिए। तब जैसे स्टार्टर ऑन हो यहाँ पर इनपुट मिल जाए और यहाँ पे आने के बाद में आपको ये मोटर जो है ये बटन की सहायता से ऑन छोड़ दीजिए। तो जैसे ही स्टार्टर ऑन होता है उसके बाद में ये मोटर चालू हो जाएगी और आपका पानी जो है उसके साथ में मिलकर बैक्टीरिया जाने लगेंगे। जी।
तो यहाँ पर किसान भाइयों काफ़ी अच्छा हमें सिस्टम देखने को मिला है। जो भी जैविक खेती करने वाले किसान भाई है वो इसे ज़रूर आजमाना आजमाइए, काफ़ी अच्छा है ताकि आप जो सिंचाई करने वाला आपका जो भी सिंचाई कर रहा है उसके ज़्यादा तनाव ना रहे कि मुझे कौन सा बैक्टीरिया देना है, कितना देना है, वो कोई परेशानी नहीं रहे। यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और सीधा खेत में जो है सिंचाई कर सकते हैं। पाटीदार जी, कई सारे किसान भाई जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो कई सारे किसान भाई पूछते हैं कि भाई आपने वीडियो बनाया है, फार्मर के नंबर नहीं दिए, और कई बार फार्मर मना भी कर देते, परेशान रहते हैं क्योंकि वो खेती करे कि सारे कॉल अटेंड करे। तो ऐसा कोई जरिया हमारे किसान भाइयों को बताइए जो आपसे संपर्क कर सके या फिर आपसे जुड़ सके, चाहे फेसबुक है, व्हाट्सएप है, उस माध्यम से।
जी, फेसबुक और व्हाट्सएप पे मैं अवेलेबल हूँ और यूट्यूब पे भी मैं अपने वीडियो डालता रहता हूँ। जैविक हल करके एक चैनल है जो मैं अप, अपने यहाँ पे जो प्रयोग करता हूँ, प्रयोग सफल रहते हैं, असफल रहते हैं, जैसा भी होता है तो मैं वहाँ पे डालता हूँ ताकि उन चीज़ों को आ, सभी तक पहुँचा सकूँ। तो जैविक हल करके एक यूट्यूब चैनल है, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसके माध्यम से भी जुड़े रह सकते हैं। फेसबुक पे भी उसी नाम से आपको चैनल पेज मिल जाएगा, उस पेज पे भी मैं जानकारी अपडेट करता रहता हूँ, तो वहाँ से भी आपको जानकारी मिल सकती है और वहीं पे आपको जैसे भी रिप्लाई करेंगे तो मैं उसका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूँगा।
जी, बहुत अच्छी जानकारी सर ने बताई है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अन्य किसान भाइयों तक शेयर करिएगा। जल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।